नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल टेक्निकल Masterji में। सो गाइस, काफ़ी बंदों की कमेंट आ रही थी कि हमारा जो internet explorer है वो इंस्टॉल नहीं हो रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों क्या प्रॉब्लम आ रहा है उनका भी स्क्रीनशॉट उन्होंने भेजा था। तो आप देख सकते हैं कि जब भी वो internet explorer 11 इंस्टॉल करना चाहते हैं अपने Windows 7 में तो कुछ ऐसा उनको मैसेज आ जाता है गेट अपडेट वाला। तो दोस्तों इस एरर की वजह से काफ़ी बंदे internet explorer 11 यूज़ नहीं कर पा रहे। तो आज के वीडियो में दोस्तों एक आपको आसान सा सॉल्यूशन बताऊंगा कि कैसे उसको आप अपडेट कर पाओगे। दोस्तों ये जो ट्रिक है वो 32 बिट और 64 बिट दोनों में वर्क करेगा, दोनों में अलग-अलग सेटिंग है, पर एक ही वीडियो में उसका मैं कवर करूंगा। तो वीडियो लास्ट तक देखिए। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले तो आपको internet explorer 11 जो आपका 32 बिट है या 64 बिट है वो देख लेना है। जैसे कि यहाँ कैसे देखना है, तो इसको मैं पहले क्लोज़ कर देता हूँ क्योंकि मैंने अपडेट कर लिया है, इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। ओके सो गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ अपनी कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़ में जाके देख लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरा 64 बिट है। ओके नाउ गाइस, आपको ये भी देख लेना है कि आपके विंडोज़ में सर्विस पैक 1 इंस्टॉल है कि नहीं। गाइस अगर आपके पीसी में सर्विस पैक 1 इंस्टॉल नहीं होगा तो internet explorer 11 आपके पीसी में इंस्टॉल नहीं हो सकता। तो सबसे पहले तो आपको सर्विस पैक 1 इंस्टॉल कर लेना है गाइस। अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं उसकी लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा आई बटन पे, यहाँ, यहाँ और यहाँ नीचे भी आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं कि कैसे आप सर्विस पैक 1 इंस्टॉल कर सकते हैं अगर नहीं है तो। ओके गाइस, नेक्स्ट है कि मेरा 64 बिट है, यहाँ आप देख सकते हैं आपका 32 बिट है, तो क्या प्रोसेस करनी है, 64 बिट है तो क्या प्रोसेस करनी है उसकी भी मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ। ओके गाइस, तो जिसको भी ये वाला प्रॉब्लम आ रहा था गेट अपडेट वाला, ये वाला, ओके गेट अपडेट वाला, तो उनको क्या करना है, उनको सिंपली यहाँ अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है, क्रोम या मोजिला। तो मैं यहाँ मोजिला ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद आपको यहाँ टाइप करना है अपडेट आई ई इलेवन, यानी कि update internet explorer 11। Okay, तो उस पर क्लिक कर देना है और एंटर कर देना है। ओके, तो यहाँ आपको स्क्रॉल करके नीचे चले जाना है, तो एक साइट आपको मिल जाएगी, अभी साइट नहीं है। ओके, तो मैं उसकी साइट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। ओके, तो उस पर भी आप चले जाना। तो वो कैसे सर्च करना है, तो यहाँ हम सर्च करने कर लेते हैं optional update. Okay, optional update I E eleven okay तो उस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कि पहली ही साइट हमें मिल जाती है डॉक्यूमेंट्स माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम वाली require update for Internet Explorer eleven okay जब भी आप ये वाला मैसेज आएगा गेट अपडेट पे क्लिक करोगे तो ये साइट ऑटोमेटिकली ओपन हो जाती है ओके नाउ गाइस अब आपको क्या करना है, अब आपको इसको ओपन कर लेना है ओके अब फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं 32 बिट जो यूज़ कर रहे हैं बंदे उसके लिए आ, क्या प्रोसेस है। तो सबसे पहले आपको स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको देख सकते हैं पैकेज दिया हुआ है, डाउनलोड लिंक दिया हुआ है ओके। तो जो 32 बिट है उसके लिए फर्स्ट प्रोसेस है कि आपको ये यो ये जो डाउनलोड लिंक है उसमें 32 बिट लिखा होगा, ये वन पर ये टू, ये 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 हमें सेव कर लेना है, ये सबको सेव कर लेना है ओके। ये एक, ये दो, फिर 32 बिट के लिए ये तीन, फिर ये चार, ये पाँच और ये ला ये छः और ये सात। गाइस सेवन अपडेट है 32 बिट के लिए, तो ये सब यहाँ से जो भी 86 और 32 लिखा है, वन टू, ये थ्री ओके, और ये फोर फाइव और ये ऑप्शनल सिक्स और ये सेवन ओके। तो जितने भी अपडेट है वो सब डाउनलोड कर लेना है और सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। गाइस ये जब हम इंस्टॉल करते हैं ऐसे डाउनलोड करके ओके, तो उसमें क्या होता है कि आपका पीसी रिस्टार्ट माँगता है ओके। तो रिस्टार्ट नहीं कर लेना है, पहले आपको इंस्टॉल कर लेना है, बाद में रिस्टार्ट करना है पीसी। तो गाइस ये मेरा थर्टी टू मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है, इसलिए मुझे मैं क्योंकि इंटरनेट एक्सप्लोरर ऑलरेडी मैं यूज़ कर रहा हूँ ओके। सो आपको क्या करना है, ये सब डाउनलोड कर लेना है पहले तो और इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद लास्ट में आपको पीसी को रिस्टार्ट कर देना है ओके गाइस। गाइस जब भी आप लास्ट में रिस्टार्ट करोगे उसके बाद आपको यहाँ से अपना जो इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 है वो डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ आपको टाइप करना है I E eleven thirty two bit thirty two bit download okay. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा ऑनलाइन वो 32 बिट का इंटरनेट एक्सप्लोरर आपको साइट मिल जाएगी, ऑफलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं, पर यहाँ से आप मैं सजेस्ट करूँगा कि डायरेक्ट ऑफिशियली साइट से आप यहाँ से जो डाउनलोड करते हैं वहाँ से डाउनलोड कर लेना ओके। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप इसको इंस्टॉल कर लेना, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा गाइज। इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा और सक्सेसफुली इंस्टॉलेशन होने के बाद एक रिस्टार्ट वाला ऑप्शन आता है, तो अपने पीसी को सिंपली रिस्टार्ट कर लेना। रिस्टार्ट करने के बाद आप देख पाएंगे कि आपके जो पीसी है उसमें इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया होगा। अब अभी नेक्स्ट बात करते हैं जो आ, हमारे बंदे जो 64 बिट यूज़ कर रहे हैं तो उनको भी सेम प्रोसेस है गाइस। उनको ये सब डाउनलोड करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है 64 बिट वालों को।
64 बिट खाली लास्ट वाला जो यहाँ लिस्ट ऑफ ऑप्शनल अपडेट में आ जाना है, यहाँ लास्ट में एकदम, ओके। उसमें आपको यहाँ लास्ट वाला डाउनलोड 64 पैकेज फॉर, ये आप के भी देख सकते हैं उसकी यहाँ से। तो ये रहा two eight eight two eight two two, okay. तो उसकी यहाँ लास्ट वाली फाइल है 64 बिट की, तो वो डाउनलोड कर लेनी है और इंस्टॉल कर लेनी है। उसके बाद रिस्टार्ट कर लेना है अपने पीसी को। रिस्टार्ट करने के बाद फिर से internet explorer 11 को इंस्टॉल करना है, वो भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जो मैंने बताया 32 बिट के लिए कैसे डाउनलोड करते हैं, वो यहाँ से टाइप करते हैं 64 bit, okay, I E eleven sixty four bit, okay. तो वो भी आपको, सॉरी विंडो 10 के लिए हो गया, तो यहाँ विंडो 10 नहीं होगा, से, सेवन ही होगा, ओके। तो यहाँ से वो भी डाउनलोड कर सकते हो, ओके, विंडोज़ 7 के लिए। सो गाइस, ये डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद रिस्टार्ट के लिए एक बार पूछेगा तो सिंपली रिस्टार्ट कर लीजिए। सो वो भी आपको जो गेट अपडेट का एरर है वो नहीं आएगा और सक्सेसफुली आपका internet explorer 11 इंस्टॉल हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो से कुछ अच्छा लगा है वीडियो में तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, आपका, आपका काम हो गया है तो अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।